जै मातादी मित्रों मेरा नाम पंडित प्रकार जोजी स्वागत है मेरे यूट्यूब फेस्बुक चैनल एस्टो आज में मित्रों आज हम चर्चा करें लिबरा तुला राशी के मंतली राशी फल के बारे में तुला राशी का नॉवंबर का महिना कैसे जाने वाला है कैसी होगी धन की, स्वास्त की, परिवार की इस्टती, दामपत जीवन की इस्टती क्या नॉवंबर के अंदर ग्रह गोचर होंगे इसके बारे में इस कारेकरम में डिटेल में मित्रो हम चर्चा करने वाले हैं और तुला राशी वाले जितने भी जातक और जातिका हैं जो हमारा मंदली राशी फल देखते हैं उनसे कैदना चाहता हूँ साल 2024 तुला राशी के लिए कैसा जाएगा बारा भविष्यवाणिया एक नहीं दो नहीं बारा भविष्यवाणी यानी बारा गटना है साल 2024 में तुला राशी के साथ में गटने जा रही है यानी कि बहुत बड़ा कुछ होने वाला है गुरु चंडाल दोश खतम हो गया आपके उपर से धहिया खतम हो गई तो बहुत बड़ा कुछ आपके जीवन में परिवर्तन होने जा रहा है साल 2024 में वो क्या होने जा रहा है उसके लिए आप मेरे यूट्यूब चैनल आज में जाकर वो वीडियो जरू देख ले साल 2024 की बारा भविश्यवानिया चलिए आप नौंबर के महिने में बात कर लेते हैं सबसे पहले बात करते हैं स्वास्ति की तो स्वास्ति भाव में ये कुण्डिली आ रही है तुला राची के बारवे भाव के अंदर शुकर देव रहेंगे तो नौंबर का महिना एक तारीक से लेकर तीस नौंबर तक देखा जाए कई खुशकबरी देने वाला रहने वाला है यानि कई खुशकबरी आपको मिलेगी जैसे कि किसी सिलेक्शन से संबंदीत कोई खुशकबरी आपको मिल सकती है या आपका कोई खाली मकान है वो रेंटिंग पे चड़ सकता है पूराना कॉन्ट्रेक्ट आपका रिन्यू नौंबर में हो सकता है जो भी आपकी बिगडी थी वो पट्री पर फिर दुआरा आजाएगी दुबारा आपका ट्रेक अच्छा हो जाएगा साथी साथ हैल्थ देखा जाए थोड़ा कफ की प्रॉबलम गहस की प्रउबलम तुला राशी को सदावारे बाकी देखा जाए health November के मेने में well and good रहने वाली है बलकि जो आपके काम में रुकावड थी जो काम आपका बन नहीं रहाता तो November में वो आपको सकरात्मक result मिलने वाल है धन की स्थति के बारे में अगर हम बात करें November में तो भई तुला राशी की धन की स्थति दो भागों में बटेगी एक तारिक से पंद्रा नॉम्बर तक देखा जाए तो तीन ग्रेग साथ बैटे हैं यानि सूर्ये बुद्ध और मंगल तीनों ग्रेग साथ बैटे यानि नॉम्बर के मैंने में धन में ब्रिद्धी तो जरूर होने वाली है यानि धन ब्रिद्धी होगी पर धन सम्मंदी प्रेशानी भी तुला राशी को लगी रहेगी पहला क्या रहेगी कि धन आएगा लेकिन खर्चे बहुत जदा होंगे खर्चे बढ़ भी जाएंगे किसी काम को आप खुद ही कराने वाले हैं यानि खुद ही आपके खर्चे बढ़ जाएंगे जैसे माकान पे आपका खर्चा होगा जरा सा काम पहले आप कराएंगे फिर बहुत सारा काम कराने वाले हैं और खूब से बड़े में करेंगे इसी तरह से करमचारी पे भी आपका खर्चा होगा यानि खर्चे बहुत ज्यादा होने वाले और आए थोड़ा कम होगी तो कुल मिला के देखा जाए तो पंद्रा तक आप थोड़ा टाइट रह सकते हैं जै माता दी बिनो जी मैं आपसे ये पूछने चाहरा हूँ कि आप गुरुजी से मिले हैं तो कैसा आपका अनुवाब और क्या लगा आपको मैं गुरुजी के पास करीब तीन चार साल से सायद मैं आ रहा हूँ यहां पर जब भी गुरुजी के एक तो दरसन करता हूँ तब ही मुझे पोजेटिव एनरजी अपने आती दिखाई देती है और जो गुरुजी ने उपाए बताए हैं वो अगर मैं कर लेता हूँ तो व आ रहे हैं आज कल मैं उपाए पूरी चेश्टा करूँगा उनको पूरा करने के लिए ठीक है तो जब भी उपाए आपनी करें उसको मेरो को फल मिला है अच्छा नोब हुआ है और आगे हम यह कौसिस करेंगे कि आप उपाए पूरा करें और आपकी मनों कामना पूर्ण हो हम तो यह है क्यों कितने भी अच्छे हैं लेकिन मेरे परिवार में गुरुजी से मिलने के बाद यह धारना बढ़ाए कि जो गुरुजी कह देते हैं वही फाइनल हमानके चलते हैं आप हम बात कर लेते हैं लेकिन पूरा नुवंबर का मैंना धन का फ्लो बहुत अच्छा है धन कमाने में कोई क्रेशानी नहीं दुलाराची की लेकिन खर्चें बहुत होंगे और 15 नुम्मर तक तो बहुत ज्यादा अब हम बात कर लेते हैं परिवारी के स्थती की तो परिवारी के स्थती में देखा जाए तो घर में आपके हलका रेनुवेशन का योग नजर आ रहा है साती साथ परिवार के साथ में आप किसी तीर्थ यात्रा में जा सकते हैं किसी मंदिर में आप दर्शन के लिए नॉवंबर में जाएंगे या नदी पहाड़ों की यात्रा तुला राशी वाले नॉवंबर में करने वाले हैं अब बात कर लेते हैं तुला राशी की उनकी जिनकी संतान हैं तो संतानों के लिए देखा जाए तो भई यहां पर नॉवंबर क और चार नॉब्बर के बाद से शनी मारगी हो जाएंगे तो कहई-nah-kई शची होगा अपका एक्टिव हो जाएगा तो जो बड़ी संतान है उनकी लिए बड़ा लाप करीए जो बड़ी संतान का मतलब जो कॉलिज में जाती है जो नौकरी कर रही है उनके पद प्रमोशन के योग मंते करियर में कोई बड़ी सपलता उनके हाथ नौमबर में आएगी छोटी संतान का सब नौर्मल है ज़ कुछ करने माले हैं नौमर के महने में और मनटां को बब thirty मातापिता को सर्प्राइज इंद साथ मितनें अच्छानक आपका बान हें रिश्य को andere में जाने में बन रएकली notated रही मेन खुंसांगे मांतार के सार्क अभूमनाफंप स समय मित्रों के साथ की चिर्न akade करते हैं तो नौकरी वालों के लिए नवंबर का महिना दो भागों में बढ़ जाता है एक तारिक से सूला नवंबर दक देखा जाए तो धन में तुला राशी की बृद्धी पद में बृद्धी होगी लेकिन तुला राशी की जितनी उम्मीद थी उससे कम है आप संतूश न और ऑफिस से आपकी कोई बस्तू भी गुम हो सकती है या चोरी हो सकती है ऐसा योग 16 नौवंबर तक बन रहा है फिर देखा जाए तो 17 से 30 नौवंबर के बिच में काम के सिल्सले में आपको दूसरे शहर की यात्रा करने ही पड़ सकती है 17 से 30 नौवंबर तुला राशी का बड़ा बिजी सिड्यूल रहने वाला वर्क लोड से आप बहुत ज़्यादा परिशान रहेंगे यानि वर्क बहुत ज़्यादा रहने वाला है यानि 17 से 30 नौवंबर तुला राशी वाले इसी प्रकार से दामपत्य जीवन की बारे में बात करें तुला राशी के चाया प हुआ रहे हैं जिनकी शादी नहीं हो रही तो नौवंबर से शादी के योग आप उनके शुरू हो जाएंगे साधी या रिलेशन में जो बादाय थी वो खतम होती भी नजर आ रही है साथी साथ पार्टनर के साथ में किसी तीर्थ यात्रा में या तीर्थ मंदर में या तुला राशी वाले व्यपार करते हैं तो नौवंबर का महिना अच्छा और बुरा दो भागों में बटने वाला है यानि एक तारिक से लेकर 15 नौवंबर तक देखा जाए तो कहीं ना कहीं काम में जबरतर तेजी रहेगी साथी साथ काम बहुत ज्यादा रहेगा लेकिन तुला राशी को थोड़ा साबधानी रखनी है ज्यादा माल उधार नहीं देना धन उधार नहीं देना लेने में आपको परेशानी आ सकती है याद रखेगा तो धन का फ्लो या आपकी सेल का फ्लो आप कैश फ्लो रखें या ऑनलाइन फ्लो रखें लेकिन उधार माल ज्य यात्रा करनी पड़ सकती है और नौंबर में यानि टोटल नौंबर में तुला राशिव को खूब बजार गुमना पड़ सकता है इस सहर से उर सहर पे क्लाइन के घर की के की यात्रा यानि खूब ज्यादा आपका बीजी नौंबर रहने वाला है तो मित्रों इस कारेकर में पाज इतना ही मुझे दीजिए जाए माता दी मैं पंडित परकास जोट्सी का प्रोग्राम रोज देखती थी पर मैं सोच थी यह सब बगवास मैंने देखती ती फिर एक दिन मैं ने पनी मन में सोचा कि बेटी की साधी नहीं उपा रही है चलो एक वार मैं आजमा के देख उन्हों ने में कॉल किया फिर मैंने पंड़ पंडर जी से बात की, उन्होंने मेरे को थोड़े छोटे उपाई बताये, आपको ऐसे करना है, वैसे करना है, मैं थोड़ा थोड़ा उपाई करने शुरू कर दिये, फिर दीरे दीरे मेरे जीवन में परिवर्तना ने लगा, बेटी का रिस्ता भी पक्का हो गया, सादी भी हो मैं आूपी झाल चाल certification आविति करना है, बात के अ करना है, वैसे लिएओाई मेरे लोगगे ऎने लोग़े लोगगे लेगाई करने हागा थारे सादी मेरे करने हो श्स Ngayक करे लोगए, आवचे को थोड़ाई आपको औरे। बात का उrit करे सादीआ करे दोगितिक हो तेर